हेलो फ्रेंड्स, मैं जय आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल vishesh gyan में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप TALLY में compound unit कैसे बना सकते हैं और उसका यूज TALLY में कैसे कर सकते हैं। तो आज जो फ्रेंड्स मैं आपको compound unit का यूज बताऊंगा, मैं ये ध्यान रखते हुए बताऊंगा कि आप में से कई लोग फ्रेशर्स भी हो सकते हैं जिन्हें TALLY के बारे में नहीं पता है, तो मैं उनको भी ध्यान में रखते हुए स्टार्ट से आपको बताऊंगा कि compound unit क्या होता है, क्यों बनाया जाता है TALLY में और कैसे बनाया जाता है और इसका यूज कैसे किया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम simple unit बनाएंगे। तो जैसा कि आप में से जो लोग TALLY यूज कर रहे हैं उन्हें पता ही होगा कि simple unit कैसे बनती है और कहां पर बनती है। हम लोग अभी हैं गेटवे ऑफ TALLY पर, हमें जाना होगा इन्वेंट्री इन्फो में। स्टॉक से रिलेटेड जो भी हमें क्रिएशन करनी होती है TALLY के अंदर, वो हम इन्वेंट्री इन्फो में ही करते हैं, जिसकी शॉर्टकट की आई है। यहां पर सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, जो यूनिट होती है, जो कि मैंने बात की यूनिट की, तो यूनिट जो हम यहां पर बना सकते हैं यूनिट ऑफ मेजर्स के अंदर, ठीक है। और अगर मानकर चलिए आपने कोई यूनिट नहीं बनाई है यहां पर यूनिट ऑफ मेजर्स में, तो आप स्टॉक आइटम में जब स्टॉक आइटम क्रिएट करेंगे वहां पर भी आप यूनिट बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, यूनिट का मतलब क्या होता है सबसे पहले ये जान लीजिए। जैसे कोई भी आइटम है जिसे आप सेल कर रहे हैं, उसे किसी नंबर में तो आप काउंट करेंगे, किसी तो चीज में आप काउंट करेंगे उसकी इकाई को। तो जैसे मानकर चलिए अगर आप जीन्स पैंट बेच रहे हैं यानी गारमेंट्स का काम कर रहे हैं, तो आप जो काउंटिंग करते हैं वो पीस में करते हैं या नंबर्स में करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप सीमेंट बेच रहे हैं तो आप उसकी जो काउंटिंग करते हैं बैग में करते हैं, या इसके अलावा आप उसकी जो काउंटिंग करते हैं वो केजी में करते हैं। अगर आप खुला सीमेंट बेचते हैं, मतलब एक एक केजी करके, तो आप केजी में काउंट करते हैं। अगर आप पूरा का पूरा बैग बेचते हैं तो उस केस में आप उसकी जो काउंटिंग करते हैं बैग में करते हैं। उसी तरीके से हर आइटम के लिए अलग-अलग यूनिट्स होती है। जैसे अगर मानकर चलिए आप पेट्रोल बेच रहे हैं या इसके अलावा कोई भी लिक्विड बेच रहे हैं, तो उसकी जो काउंटिंग होगी वो कैसे होगी? क्या आप उसे पीस में काउंट करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। आप उसे जो काउंट करेंगे लीटर में काउंट करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो हम काउंटिंग करते हैं किसी भी आइटम को, तो उसके लिए जो हमें यूनिट बनानी होती है कि हम उस आइटम को किस चीज में काउंट करेंगे, उसके लिए ही हम लोग यूनिट बनाते हैं TALLY के अंदर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक यूनिट क्रिएट कर लेते हैं। तो हम आ जाते हैं यूनिट ऑफ मेजर्स में, क्रिएट में। यहां पर देखिए फ्रेंड्स, टाइप लिखा हुआ है, यहां पर SIMPLE लिखा हुआ है, यानी कि अभी जो मैं यूनिट क्रिएट करूंगा वो simple unit होगी, ठीक है। तो यहां पर जैसे सपोज कीजिए मुझे पीस की यूनिट बनानी है, कोई ऐसा आइटम मैं सेल करूंगा जिसे मैं पीस में काउंट करता हूं, तो पीसीएस, पीस का सिंबल आपको पता होगा।
पीसीएस होता है, कई लोग पीसी भी लिख देते हैं, कई लोग पूरा का पूरा नाम भी यहाँ पर लिख देते हैं, यानी पूरी की पूरी स्पेलिंग PIECE लिख देते हैं, ठीक है। जबकि वो जो पूरी स्पेलिंग होती है वो हमें यहाँ फॉर्मल नेम में लिखनी होती है, लेकिन कई लोग वहां सिंबल में भी लिख देते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। कई लोग फॉर्मल नेम को स्किप भी कर देते हैं, यहाँ पर इस तरीके से नहीं लिखते हैं, फॉर्मल नेम को स्किप कर देते हैं, यहाँ पर कुछ भरते ही नहीं है। या कई लोग चाहते हैं कि जो हमने यहाँ सिंबल में भरा है वही हम यहाँ पर भर दें, तो उस केस में मैं बता दूं कि अगर आपने सिंबल में पीस लिखा है पीसीएस और फॉर्मल नेम में भी आप सेम चीज टाइप करेंगे तो आपको TALLY उसे टाइप करने नहीं देगी। जैसे सपोज कीजिए पीसीएस मैंने यहाँ लिखा, देखिए TALLY आगे प्रोसीड नहीं कर रही है, इसीलिए सेम कभी भी टाइप नहीं करना होता है, ठीक है। अब मानकर चलिए आप चाहें तो फॉर्मल नेम में कुछ लिख भी सकते हैं, अदरवाइज उसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके अलावा यूनिट क्वांटिटी कोड, जब तक जीएसटी नहीं थी इंडिया में और उससे पहले के जो वर्जन थे, जीएसटी से पहले के जो TALLY के वर्जन थे, वहां पर uqc, uqc code करके कुछ भी नहीं होता था, ठीक है। जब से जीएसटी आई है और उसके बाद के TALLY के जो जीएसटी वर्जन आए हैं उसके बाद से ये uqc code का आपको जरूरत पड़ती है यूनिट वगैरह क्रिएट करने के टाइम। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कोई ये डिफिकल्ट चीज नहीं है। अगर आपने TALLY जो आप यूज कर रहे हैं वो जीएसटी वर्जन वाली TALLY यूज कर रहे हैं और आपने जीएसटी को एनेबल कर रखा है TALLY में, तो आपके पास ये ऑप्शन आएगा। और यहाँ पर आपको क्या करना होगा, जो आपने सिंबल ऊपर लिया वही आपको यहाँ पर लेना होगा। जैसे पीसीएस, यहाँ पर मैंने पीसीएस ले लिया। ये अगर नहीं लेंगे, आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि अगर मैं इसे स्किप कर दूं तो क्या होगा, तो इस केस में क्या होगा फ्रेंड्स कि अगर आप जो एंट्रीज करेंगे परचेज या सेल की, तो आपकी जो वो एंट्री है वो मिसमैच में चली जाएगी। जिनको आ, पता है कि TALLY में कैसे काम करना होता है, जो लोग TALLY यूज कर रहे हैं उन्हें पता होगा कि जीएसटीआर 1, 2 या 3B में एंट्री मिसमैच में जा सकती है अगर uqc code हमने परफेक्ट मतलब यहाँ पर सेलेक्ट नहीं किया तो, या हमने स्किप कर दिया तो भी मिसमैच में चली जाएगी। अब यहाँ नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस, अभी आप इस जगह पे इस यूनिट के लिए इसे आप स्किप कर दीजिए। अब मैं जब नेक्स्ट यूनिट यहाँ पर क्रिएट करूंगा तब मैं आपको बताऊंगा कि नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस का यूज कैसे किया जाता है। अब फ्रेंड्स हम सेकेंड यूनिट क्रिएट करेंगे, ये भी हम SIMPLE में ही करेंगे। यहाँ पर केजी मानकर चलिए मेरा कोई ऐसा आइटम है जो मैं डील करता हूं जिसे मैं केजी में सेल करता हूं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चाहूं तो पूरा नाम लिख सकता हूं किलोग्राम फॉर्मल नेम में। इसके अलावा यहाँ पर मुझे ये लेना होगा केजीएस यानी किलोग्राम uqc code में, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैंने केजी का बनाया है, अगर मैं यहाँ पर number of decimal places zero रखूंगा तो क्या होगा, और बाद में जब मैं यहाँ पर कोई डिजिट डालूंगा तो क्या होगा। अभी फिलहाल हम जीरो रखते हैं। अब चलिए अब आ जाते हैं हम अपने स्टॉक आइटम में। यहाँ पर कोई एक आइटम क्रिएट कर लेते हैं, जैसे सीमेंट।
और मैं यहाँ पर इसे simple कर देता हूँ। ये सारे जो एक्स्ट्रा ऑप्शंस आ रहे हैं इसे मैं डिसेबल कर रहा हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आप चाहें तो आपका अगर कोई ग्रुप आपने बनाया है तो आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं अंडर में। अभी फिलहाल हम ग्रुप की बात नहीं कर रहे हैं, इसीलिए अभी हम यहाँ पर इसे स्किप कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए आपसे पूछ रही है TALLY कि ये जो सीमेंट है आप इसे किसमें काउंट करेंगे, यानी इसकी इकाई क्या होगी। तो आप यहाँ पर एक सीमेंट को या तो बैग में काउंट कर सकते हैं या केजी में कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल हम simple unit के बारे में समझ रहे हैं, तो अभी हम फिलहाल इसे केजी यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आगे हम देखेंगे कि इसके लिए कैसे हम compound unit भी बना सकते हैं। और यहाँ पर ये जो अल्टरनेटिव यूनिट है, अल्टरनेट यूनिट है, इसे भी हम यहाँ पर अभी डिसेबल कर रहे हैं। आज की वीडियो मेरी इस टॉपिक पे नहीं है, इसीलिए मैं उसे यहाँ पर इनेबल नहीं करूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पर आपको जीएसटी को एप्लीकेबल करना होगा, आपको पता ही होगा। फिर आपको सेट अल्टर जीएसटी डिटेल्स को यस करना होगा। यहाँ पर आपका जो भी सीमेंट का एचएसएन कोड हो वो आपको डालना होगा, जो भी हो। अभी फिलहाल मैंने डेमो पर्पस के लिए कुछ भी डाल दिया है। ऑन वैल्यू लेना होगा कैलकुलेशन टाइप में। और ये जो ऑन आइटम रेट है, इस दोनों में क्या डिफरेंस है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि मैं फ्रेंड्स आपको स्टॉक आइटम क्रिएट भी करना बता रहा हूँ साथ में, तो मैं थोड़ी सी आपको डिटेल दे रहा हूँ कि कैलकुलेशन टाइप में ऑन वैल्यू कब लेना है और ऑन आइटम रेट कब लेना है। अगर आप इस तरीके का प्रोडक्ट डील कर रहे हैं जिसमें कि आपका जो प्रोडक्ट आप डील कर रहे हैं वो आप चाहे कितना भी डील करें, मतलब सेल करें, आपका जीएसटी रेट सेम ही रहने वाला है। अगर आप पांच सौ रुपए का बेचें तो भी जीएसटी रेट सेम रहेगा, पांच हजार का बेचें तो भी जीएसटी रेट सेम रहेगा। तो उस केस में आपको ऑन वैल्यू लेना है, ठीक है। लेकिन अगर आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें आपका वैल्यू जैसे जैसे चेंज होती है वैसे वैसे जीएसटी रेट चेंज होता है, तो उस केस में आपको ऑन आइटम रेट लेना होगा। तो देखिए, जैसे अगर एग्जांपल दूं तो गारमेंट, शूज या या होटल के केस में एक वैल्यू के बाद जीएसटी रेट चेंज हो जाता है। जैसे गारमेंट के केस में पांच परसेंट जीएसटी रेट होता है अगर आप हजार रुपए तक कोई आइटम सेल करते हैं। जैसे ही आप हजार रुपए से ज्यादा में वही आइटम सेल करते हैं तो उस केस में आपका जीएसटी रेट बारह परसेंट हो जाता है। आइटम सेम है, बस क्या अंतर क्या है कि जैसे आप उसे हजार रुपए से ज्यादा में सेल करेंगे तो जीएसटी रेट बारह परसेंट हो जाएगा। तो उस केस में ऑन आइटम रेट लेना होता है, अदरवाइज ऑन वैल्यू। यहां पर टैक्सेबल, यहाँ पर सीमेंट पे 28 परसेंट है जीएसटी, तो 28 हम ले लेंगे और यहाँ पर गुड्स ले लेंगे, ठीक है। अब देखिए जो मैंने आपको बोला कि केजी का जब मैंने क्रिएट किया यूनिट, तो मैंने बोला नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस मैंने जीरो रखा है, तो क्या अंतर होता है वो अब हम समझते हैं। जीरो रखने से क्या होता है और वहां पर डिजिट डालने से क्या होता है। यहाँ पर हम एक परचेज की एंट्री करते हैं, ठीक है। अभी सपोज कीजिए कैश में ही करते हैं, फॉर एग्जांपल सिर्फ आपको अभी मैं यहाँ पर क्योंकि यूनिट के बारे में समझा रहा हूं तो इसीलिए मैं ये सारी चीजों पर ध्यान नहीं दूंगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर मुझे 10 केजी सीमेंट परचेज करना है तो मैंने यहाँ पर 10 लिखा, यहाँ पर केजी आ गया, रेट मैंने लगा दिया, ठीक है। अब मानकर चलिए मैंने जो सीमेंट परचेज किया है वो 10 केजी 500 ग्राम परचेज किया है, तो वो मैं कैसे यहाँ पर डालूं, 10.5 लिखूं, 11 हो गया, यहाँ पर 500 ग्राम तो आया नहीं, 10.5 लिखने के बाद इसने अप्रोक्स कर दिया, उसे 11 केजी कर दिया। तो इस चीज को हम सुधार सकते हैं, यहाँ पर हम 10 केजी 500 कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, तो देखिए क्या करना है। अभी फिलहाल मैं यहीं से सारी चीजें सुधार ले रहा हूं। अगर आपको यहीं से सारी चीजें सुधारनी है, मतलब आप किसी भी जगह हो और किसी लेजर या स्टॉक आइटम को सुधारना हो, आपको मॉडिफाई करना हो, तो उसके लिए आपको पीछे जाने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है TALLY में। आप कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करेंगे तो भी आप मतलब उसे मॉडिफाई कर सकते हैं उस जगह पे रह के अगर आप करते हैं। जैसे मैंने अभी सीमेंट को सेलेक्ट कर लिया है, ये ब्लैक रंग से यहाँ हाईलाइट हो गया है। अब मैं यहाँ पर कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करूंगा, मैं सीमेंट के जो स्टॉक आइटम मैंने क्रिएट किया था वहां पहुंच गया हूं। अब देखिए, क्योंकि मुझे यहां पर यूनिट को ठीक करना है तो यूनिट मेरी यहां पर है केजी। अब मैं यहां पर भी कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करूंगा, मैं आ गया यूनिट में। अब यहां पर मैं क्या करूंगा, थ्री डालूंगा, नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस में मैं थ्री डालूंगा। थ्री क्यों डाल रहा हूं ये अब मैं आपको क्लियर करता हूं। जैसे अगर मैं पूछूं कि एक केजी कितने ग्राम के बराबर होता है, तो आप बोलेंगे हजार ग्राम के बराबर एक केजी होता है, ठीक है। तो जब आपका हजार ग्राम हो जाता है तो आप किसी दुकानदार को जाके इस तरीके से बोलते हैं कि मुझे सीमेंट हजार ग्राम दो। जैसे ही वो हजार ग्राम होता है आप उसे एक केजी के नाम से बुलाते हैं। बात समझिएगा, अगर मैं अभी आपको बोलूं कि हजार ग्राम का एक केजी होता है, तो आप कभी भी किसी दुकान पर जाकर ये नहीं बोलते हैं कि मुझे हजार ग्राम सीमेंट दीजिए। आप हमेशा वहां पर ये मतलब वर्ड यूज करते हैं कि एक केजी सीमेंट दीजिए। तो यानी कि जैसे ही यहां पर ये हजार हुआ, आपने उसे केजी में कन्वर्ट कर लिया। लेकिन अगर वो हजार नहीं है, मानकर चलिए नौ सौ नब्बे ग्राम है, तब आप उसको कभी भी केजी में नहीं बोलेंगे, आप हमेशा ग्राम में बोलेंगे 990 ग्राम, यानी कि 999 ग्राम तक जब तक आपका कोई भी यूनिट है, यानी कोई भी सामान 999 ग्राम तक है, तब तक आप उसे केजी नहीं बोल सकते, उसे आप ग्राम बोलेंगे। तो इस केस में आप समझिए कि आपका ग्राम कब तक है, जब तक उसका तीन डिजिट है, यानी 999 तब तक वो ग्राम है। जैसे उसमें फोर डिजिट आ जाता है, यानी एक हजार जैसे वो हो जाता है, तो उसके बाद वो क्या हो जाता है, वो आपका केजी में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर हमने थ्री लिया है, यानी कि हम यहाँ पर थ्री लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि जैसे वो फोर डिजिट में कन्वर्ट होता है वो केजी हो जाता है, जब तक वो थ्री डिजिट में रहता है तब तक ग्राम रहता है। अब हम इसे यहाँ पर कंट्रोल ए के साथ सेव कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं शॉर्टकट भी आपको बताते जा रहा हूँ TALLY के, कि अगर आप किसी चीज को जल्दी करना चाहते हैं तो कंट्रोल ए से आप कहीं पर भी किसी भी चीज को सेव कर सकते हैं तुरंत, अदरवाइज आप एंटर एंटर करके भी सेव कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर 10.5 लिख रहा हूं, तो देखिए 10 केजी 500 ग्राम हो गया। तो फ्रेंड्स आपने समझा होगा कि मैंने simple unit भी आपको बता दिया, मैंने आपको यहाँ पर नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस का यूज भी बता दिया। अब हम समझेंगे कि compound unit क्या होती है, तब आपको इजी समझ में आएगा कि compound unit क्यों बनती है और कैसे बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स आपने एक तरीका तो ये देख लिया कि हम नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस में थ्री डाल देंगे तो उसके बाद हम कोई भी आइटम जिसे हम केजी में काउंट करते हैं हम उसे मतलब ग्राम में भी परचेज कर सकते हैं या सेल कर सकते हैं, ठीक है। एक बार मैं एक एग्जांपल और आपको दिखा देता हूं, मे भी आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं आपको वो एग्जांपल एक बार फिर से दिखा रहा हूं। अगर मानकर चलिए यही सीमेंट आपको 500 ग्राम परचेज करना है या 50 ग्राम परचेज करना है, फॉर एग्जांपल सिर्फ आपको समझाने के लिए, तो 500 ग्राम परचेज करना है तो पॉइंट देंगे 50, मतलब 5 टाइप करेंगे तो यहाँ पर 500 ग्राम आ गया, यानी 500 केजी लिखा है, यानी कि 500 ग्राम हो गया, क्योंकि आगे में आपको जीरो भी लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मानकर चलिए कोई आ, सीमेंट आपको तीन सौ रुपए केजी दे रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा ऑटोमेटिक आपको रेट क्या आ जाएगा। यहाँ पर देखिए मैंने जैसे यहाँ पर रेट डाला तीन सौ रुपए केजी, तो यहाँ पर क्योंकि मैं आधा केजी मतलब सीमेंट परचेस कर रहा हूं तो यहाँ पर ऑटोमेटिक जो इसका वैल्यू है, अमाउंट है, वो डेढ़ सौ हो गया, हाफ हो गया, आप देख सकते हैं। अब अगर मानकर चलिए मैं ये जो सीमेंट है वो 50 ग्राम परचेस कर रहा हूं तो पॉइंट दूंगा, जीरो दूंगा, 50 लिखूंगा, तो अब देखिए इसका जो वैल्यू है वो पंद्रह रुपए हो गई, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि अगर मानकर चलिए मैं इस तरीके से नहीं बनाता हूं केजी, यहां पर जो मैंने केजी में ये नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस डाला है इसे मैं वापस से जीरो कर दे रहा हूं। अब मैं क्या करूंगा, फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर जीरो करने से क्या प्रॉब्लम आ रही है। जीरो मैं कर रहा हूं तो यहाँ पर मैसेज आ रहा है can not decrease number of decimals for unit, ठीक है। तो अब ये ऐसा क्यों कर रही है TALLY, तो मैं इसके पीछे के लॉजिक आपको समझाता हूं। क्योंकि ये जो यूनिट है मैंने स्टॉक आइटम में सेलेक्ट कर रखा है, ठीक है। तो TALLY में अगर कोई भी चीज आपने किसी और जगह सेलेक्ट करके रखी है या एंट्री पास करके रखी है तो उसे आप फिर मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। उसे अगर मॉडिफाई करना है तो उसे वहां से आपको हटाना पड़ेगा जहां आपने सेलेक्ट किया है। तो देखिए मैं सीमेंट से इसे नॉट एप्लीकेबल कर दिया यूनिट में। अब चलिए हम इसे यहाँ पर चेंज करते हैं यूनिट को। और फ्रेंड्स मैं एक बात आपको बता दूं कि अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको एक नॉलेज होनी चाहिए। कहीं पर भी अगर आपको क्रिएट रिफ्लेक्ट हो, जैसे यूनिट के अंदर क्रिएट आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है तो इसका मतलब बनाना होता है, यानी कोई भी चीज अगर आप बनाना चाहते हैं तो क्रिएट में जाएंगे। डिस्प्ले का मतलब होता है जो चीज आपने बनाई है उसे आप देख सकते हैं। अल्टर का मतलब होता है कि जो चीज आपने बनाई है उसे आप देख तो सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं या मॉडिफाई भी कर सकते हैं। इसीलिए हम, हम यहाँ पर जब भी कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं किसी भी चीज में जो हमने ऑलरेडी बना रखी है या किसी को मतलब डिलीट करना चाहते हैं तो हम अल्टर में आके करते हैं। यहाँ पर जीरो। अब देखिए फ्रेंड्स ये एक्सेप्ट हो गया। अब सपोज कीजिए कि मैं जो ये मैंने यूनिट जो क्रिएट की है केजी की, अब मैं सीमेंट को ग्राम में सेल तो करना चाहता हूं लेकिन इस तरीके से नहीं करना चाहता हूं, जो नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस है इसका यूज नहीं करना चाहता हूं, compound unit का यूज करना चाहता हूं। तो वो कैसे करूंगा? तो compound unit का मतलब क्या होता है, सबसे पहले आप लोग ये समझ लीजिए। simple unit में कोई एक यूनिट यूज होती है, compound unit में एक से ज्यादा यूनिट यूज होती है, उसे ही हम compound unit बोलते हैं। यानी कोई ऐसा आइटम जिसे आप एक से ज्यादा यूनिट में काउंट करते हैं, गिनते हैं या बेचते हैं या परचेज करते हैं, तो उस केस में हम compound unit का यूज करते हैं। तो देखिए जैसे मुझे compound unit बनानी है तो मैंने बैक स्पेस प्रेस किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर compound unit के लिए बोल रहा है। तो अभी फिलहाल मुझे compound unit पहले नहीं बनानी है, क्योंकि जब हम compound unit बनाना चाहते हैं तो उससे पहले जितनी भी simple unit है वो हमें क्रिएट करनी होती है। तो compound unit अभी हमें किसकी बनानी है, केजी की और ग्राम को एक साथ लेकर बनानी है। तो यहाँ पर केजी का तो मैंने simple unit बना रखा है, लेकिन अभी तक ग्राम का simple unit नहीं बनाया है। तो अभी मैं ग्राम का भी बना देता हूं, जीएम लिख दिया मैंने यहाँ पर, इस तरीके से फॉर्मल नेम टाइप कर दिया। अब यहाँ पर ग्राम्स आ गया, ये ले लिया और इसे एक्सेप्ट कर लिया। अब मैं बनाऊंगा compound unit, क्योंकि मेरी जो दोनों simple unit है जो मुझे compound unit में मतलब जरूरत पड़ेगी जिन, जिनकी, वो मैंने ऑलरेडी बना रखी है। अब मैं यहाँ पर compound unit लूंगा। अब देखिए यहाँ पर पूछ रहा है कि फर्स्ट यूनिट आपकी क्या होगी, तो मेरी फर्स्ट यूनिट मैं केजी रखूंगा, केजी ऑफ वन थाउजेंड ग्राम। मेरी जो सेकेंड यूनिट है वो क्या है, ग्राम है। आप देखिए एक केजी बराबर एक हजार ग्राम, इस तरीके से मैंने रखा। First unit KG, second unit मेरी ग्राम है। अब ये मेरी compound unit बन गई। अब मैं जो मेरा आइटम है, यहाँ पर मेरा सीमेंट है ना, इसमें मैं यहाँ पर केजी ऑफ ग्राम ले लूंगा, ठीक है। ये वाली जो मैंने यूनिट अभी क्रिएट की है compound unit, ये मैंने ले ली। अब हम यहाँ पर एंट्री देखेंगे कि हमें एंट्री कैसे करनी है। सीमेंट, अब मानकर चलिए मैंने 10 केजी सीमेंट परचेज किया, तो यहाँ पर किस तरीके से लिख के आया आप देख सकते हैं, दस हजार ग्राम। मैंने यहाँ पर सिर्फ 10 टाइप किया तो यहाँ पर दस हजार ग्राम लिख के आ गया है, ठीक है। क्यों लिख के आया है, इसने 10 को 1000 से इंटू कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पर दस हजार ग्राम लिख के आ गया, ठीक है। अब ये क्यों लिख के आया है, मैं इसका रीजन आपको बता देता हूं। मैंने यहाँ पर ऑप्शंस एक्टिवेट कर रखे हैं। सबसे पहले मैं वो ऑप्शंस डीएक्टिवेट करता हूं। एक ये ऑप्शन है, सॉरी वो वाला तो डीएक्टिवेट रहता ही, उससे मतलब नहीं है। मेरे ये दोनों ऑप्शंस एक्टिवेट थे, जो ये आपको फोर्थ नंबर ऑप्शन रिफ्लेक्ट हो रहा है, show compound unit of item based on rate और show full details of compound unit, ये दोनों ऑप्शंस मेरे एक्टिवेट थे। इसे अभी फिलहाल मैंने डीएक्टिवेट किया है। मैं इसका यूज आपको आगे समझा रहा हूं कि इसका यूज कैसे करना होता है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर वो दोनों ऑप्शंस आपके डीएक्टिवेट रहेंगे तो अगर आप यहाँ पर टेन लिखेंगे, टेन लिखेंगे तो आप देखिए अभी फिलहाल फिर से मैं एक बार टाइप करके दिखाता हूं। मैंने यहाँ पर ट्वेंटी लिखा तो यहाँ पर लिख के आया ट्वेंटी केजी, लेकिन आपने यहाँ पर एक पॉइंट नोट किया होगा कि ट्वेंटी के बाद डैश है, फिर जीरो है, फिर केजी लिखा हुआ है। तो अगर जो फ्रेशर्स हैं या जो लोग TALLY यूज नहीं करते, अगर आप उसे ये बिल निकाल कर देंगे, प्रिंट करके देंगे, अगर आप सेल कर रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा कि वो सामने वाला समझेगा नहीं कि ये आपने क्या लिखा है, ट्वेंटी डैश जीरो, इसका मतलब क्या है, ठीक है। ये थोड़ा कंफ्यूज करता है सामने वाले पर्सन को। अब इसके अलावा मानकर चलिए मैं यहाँ पर बीस केजी बेच रहा हूँ, बीस केजी के साथ फिर मैं पांच सौ ग्राम भी बेच रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, ट्वेंटी लिखूंगा, डैश दूंगा, डैश देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको पांच सौ ग्राम बेचना है, तो आप फाइव भी टाइप कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए, अब इसे देखकर कोई बता सकता है कि ये बीस केजी पांच सौ ग्राम है? क्या आप भी मुझे बता सकते हैं? लेकिन रेट से आप बता सकते हैं। अभी सपोज कीजिए कि सीमेंट सौ रुपए केजी है, ध्यान से सुनिएगा, सीमेंट सौ रुपए केजी है, यहाँ पर बीस केजी पांच सौ यूज हो रहा है, तो आप देखिए यहाँ पर वैल्यू आपको बता देगी। क्या बता रही है आपको वैल्यू, सौ रुपए केजी है सीमेंट। तो यहाँ पर ये जो वैल्यू है वो आपको बता रही है कि यहाँ पर ये पचास ग्राम है। सौ रुपए केजी तो आधे केजी का दाम क्या होगा, आधे केजी का दाम पचास रुपए होगा, तो यहाँ पर आना चाहिए दो हजार पचास। तो इस केस में आपको ये समझ में आ रहा है कि ये यहाँ पर पांच सौ ग्राम नहीं है। पांच सौ ग्राम करने के लिए आपको क्या करना होगा, टू डैश अब देखिए टू डैश दिया, फिर आपने यहाँ पर 500 टाइप किया, तब आपका यहाँ पर 20 केजी 500 ग्राम बना। और ये बात आपको रेट से पता चल रही होगी, यहाँ पर अमाउंट जो कैलकुलेट हुआ है इससे पता चल रही है 2050 रुपए कि सौ रुपए एक केजी, 20 केजी का 2000 रुपए और हाफ केजी का 50 रुपए, तो 2050। इस तरीके से आपको टाइप करना होगा, ठीक है। अदरवाइज वो क्या था, 20 केजी 5 ग्राम था, ठीक है। लेकिन इससे फिर भी आपको स्पेसिफिक इसके बारे में नहीं पता चल पा रहा है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हम ये जो ऑप्शंस मैंने डीएक्टिवेट किए हैं इसका यूज करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, F12 यानी कॉन्फ़िग में मैं वापस से जाकर दिखा रहा हूँ। नीचे में जो आपको ग्रीन पट्टी यानी ग्रीन बार पे जो रिफ्लेक्ट हो रहा है F12 config, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप F12 भी प्रेस कर सकते हैं या एडवांस पर आप क्लिक भी कर सकते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद सबसे पहले हम ये जो हमारा ऑप्शन है, चौथा वाला option, show compound unit of item based on rate, इसे हम यहाँ पर यस करेंगे। और यहाँ पर हम एंटर एंटर करके भी एक्सेप्ट कर सकते हैं या कंट्रोल के साथ ए भी प्रेस कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स क्या होगा, यहां पर मैंने 20 लिखा, ठीक है। अब यहां पर क्या लिख के आया आप ध्यान से समझिएगा। यहां पर लिख के आया है बीस डैश जीरो के जी, ठीक। और यहां पर आपका पर में भी ये जो रेट में आपको पर के नीचे केजी रिफ्लेक्ट हो रही है, जहां पर मैंने अभी रोक के रखा हुआ है, यहां पर भी केजी है, तो इस तरीके से आपको रिफ्लेक्ट हो रहा है। लेकिन अगर मैं यहां पर इस तरीके से लिखूं 200, ठीक है, और यहां पर मैं क्या कर दूं, जीएम कर दूं, तो आप देख सकते हैं जैसे मैंने जीएम किया, यहां पर ये जो हमारी क्वांटिटी है ये भी जीएम में कन्वर्ट हो गई। ये जो मैंने अभी ऑप्शन एक्टिवेट किया, जो F12 config में जाकर मैंने ऑप्शन एक्टिवेट किया फोर्थ वाला, इसका यूज क्या आप समझिएगा। आप जो रेट में यहाँ पर आप यूनिट डालेंगे, यानी रेट के नीचे जो आप यहाँ पर यूनिट डालेंगे उसी के हिसाब से क्वांटिटी भी आपकी काउंट होगी। बात समझिएगा, मैंने यहाँ पर जीएम डाला तो मेरी क्वांटिटी भी जीएम में कन्वर्ट हो गई, यानी रेट का जो ये कॉलम है इसमें जो यूनिट आप डालेंगे उसी यूनिट में आपकी क्वांटिटी भी काउंट होने लग जाएगी। इस ऑप्शन का यही मतलब होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप जैसे अभी यहाँ पर अगर मैं केजी कर दूं वापस से, तो यहाँ पर 200 केजी हो गया, तो 100 रुपए कोई आइटम केजी है तो आपका 200 केजी का 20,000 हो गया। तो अगर आप इसे ग्राम करते हैं, अगर आप इसे ग्राम में कन्वर्ट करते हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा कि आपको रेट भी चेंज करना है। ऐसा नहीं है कि रेट सेम रहेगा, आपका कुल मिला के यहाँ पर दोनों केस में जो अमाउंट है वो 20,000 ही आना चाहिए। समझ रहे हैं आप फ्रेंड्स?
तो यहाँ पर समझिएगा, जैसे कि 200 केजी है यहाँ पर क्वांटिटी, ठीक है, रेट आपको यहाँ पर अभी जो दिया हुआ है वो केजी का दिया है, पर केजी का दिया है, तो उसी के हिसाब से यहाँ पर जो अमाउंट है वो बीस हजार रुपए आ रहा है। अगर मैं यहाँ पर इसकी जो यूनिट है वो मैं कन्वर्ट करता हूँ ग्राम में, ठीक है, तो ग्राम में कर दिया तो मेरी ये जो क्वांटिटी है ये भी ग्राम में कन्वर्ट हो गई। यहाँ पर अब ये जो ग्राम है वो दो लाख ग्राम हो गया, ठीक है, लेकिन ये जो अमाउंट है पता नहीं कितना इंक्रीज हो गया, one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, दो करोड़ रुपया हो गया, जबकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर बीस हजार रुपए लिख के आ रहा था। तो यहाँ पर क्या है कि मैंने यूनिट तो चेंज कर दी, यहाँ पर रेट भी तो मुझे चेंज करना होगा, रेट तो यहाँ पर केजी का लगा हुआ है। तो यहाँ पर अगर कोई आइटम आपका सौ रुपए केजी है तो आपका एक ग्राम का क्या वैल्यू होगा, आपको यहाँ पर अब ग्राम के हिसाब से रेट लगाना है तो एक ग्राम का वैल्यू दस पैसा होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर जैसे दस पैसा लगाएँगे तो आपका यहाँ पर जो अमाउंट है वो बीस हजार वापस से आ जाएगा। तो याद रखिएगा कि अगर आप ये जो एफ ट्वेल्व कॉन्फ़िग है इसमें जो फोर्थ ऑप्शन है वो अगर आप यूज करते हैं और उसके हिसाब से यहाँ पर रेट में अगर आप यूनिट चेंज करते हैं तो आपको रेट भी चेंज करना होगा, अदरवाइज आपका जो वैल्यू है वो एक्सीड हो जाएगा, ठीक है। अब जो मेरा फोर्थ ऑप्शन है अब मैं आपको वो बताता हूं, sorry fifth option, show full details of compound unit, इसे यस करेंगे और इसे एक्सेप्ट करके वहां पर इसका इफेक्ट देखेंगे, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या करूंगा मैं, केजी कर दूंगा, केजी, ठीक है। अब यहां पर एक मिनट, रेट भी मैं चेंज कर दूं, मैंने बोला कि रेट भी चेंज करना है हमें। बीस केजी सौ रुपए केजी मतलब पर केजी है तो दो हजार रुपए वैल्यू हो गई, ठीक है। अब मानकर चलिए मैं यहां पर कोई आइटम सेल कर रहा हूं बीस केजी और पांच सौ ग्राम, ठीक है। तो अब आप देखिए यहां पर क्या डिफरेंस आया, बीस केजी उसके बाद 500 ग्राम लिख के आया है। अगर आप ये प्रिंट निकाल के देते हैं अपने कंज्यूमर को तो वो इजीली समझ जाएगा कि ये आइटम 20 केजी 500 ग्राम है, और यहाँ पर आपको रेट भी लिख के आ रहा है कि सौ रुपए केजी है, तो उसके हिसाब से बीस हजार, सॉरी दो हजार पचास रुपए इसकी वैल्यू आ रही है, ठीक है। लेकिन अगर आप ये जो फिफ्थ ऑप्शन है उसे यस नहीं करते हैं तो क्या होगा, आप एक बार देख लीजिए। यहाँ पर डिफरेंस देखिएगा, क्वांटिटी में अभी आपको क्या लिख कर आया है, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा बीस केजी 500 ग्राम, तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा, बीस लिखा, पॉइंट फाइव दे दिया, तो यहाँ पर बीस केजी 500 ग्राम हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप डिफरेंस समझिएगा, ये ऑप्शन वापस से मैं डीएक्टिवेट कर रहा हूं ताकि आपको डिफरेंस समझा सकूं कि अगर ये ऑप्शन यस नहीं करते हैं तो क्या होगा।
अब देखिए, अब ये जो कंज्यूमर कोई भी देखेगा आपका 20 डैश फाइव हंड्रेड के जी, क्या समझेगा? 20 तो समझ में आ गया, 500 क्या है, वहां पर ग्राम तो लिखा हुआ नहीं है। यानी आप जो अपने स्टॉक आइटम में दो यूनिट यूज कर रहे हैं वो यहाँ पर स्पेसिफिक नहीं हो पा रही है कि वो कौन सी दो यूनिट है, ठीक है। और इसे देखकर कोई भी कंफ्यूज हो सकता है। लेकिन जैसे ही आप ये जो फोर्थ ऑप्शन है इसे आप, सॉरी फिफ्थ ऑप्शन है इसे आप यस कर लेते हैं, तो आप उसके बाद जब जाकर देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा 20 केजी 500 ग्राम। कोई भी देखेगा इसका प्रिंट तो समझ जाएगा 20 केजी 500 ग्राम है। यानी इस ऑप्शन का मतलब होता है कि आप जितनी भी यूनिट यूज कर रहे हैं उसकी डिटेल में फिगर आपको यहाँ पर दिखेगी। जैसे अगर आप उस ऑप्शन को डीएक्टिवेट करते हैं तो सिर्फ जो फर्स्ट यूनिट है वो आपको रिफ्लेक्ट होती है, इस केस में आपको दोनों यूनिट आपको रिफ्लेक्ट हो रही है। तो ये इसका डिफरेंस है। ये दोनों ऑप्शंस आपको समझ में आ गए होंगे आई थिंक, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, जैसे मानकर चलिए एक और हम एग्जांपल लेते हैं, जैसे ये जो सीमेंट है, यहाँ पर हम एक काम करते हैं, एक और यूनिट क्रिएट करते हैं। तो यूनिट अब मैं आपको यहाँ से स्टॉक आइटम से क्रिएट करके दिखाता हूं, जैसा कि मैंने कहा था। हम्म, मैं यहाँ पर कोई एक दूसरा आइटम लेता हूं, ठीक है, आयरन रॉड, ठीक है, सॉरी ये नहीं लूंगा, व्हाइट सीमेंट लेता हूं। वो सीमेंट था नॉर्मल सीमेंट, ये व्हाइट सीमेंट है। अब यहाँ पर हम यूनिट जो यूज करेंगे, हम एक compound unit दूसरी बनाएंगे। ये जो व्हाइट सीमेंट है ये मेरा बैग में आता है, जिससे भी मैं परचेस करता हूं ना, तो मैं एक दुकानदार हूं, तो मैं जाहिर सी बात है अपने किसी सप्लायर यानी जो होलसेलर उससे परचेस करूंगा। तो आप एक बात जान लीजिए कि जब आप किसी होलसेलर से परचेस करते हैं तो आपको वो खुला माल नहीं देता है। आप जब भी जाएंगे तो वो उसका जो पैकेट है या बोरा है वो ही आपको माल में देगा। ऐसा नहीं कि अब आप गए और बोला कि मैं एक दुकानदार हूं मुझे एक केजी सीमेंट दे दो, कभी नहीं देगा। वो जब भी आपको देगा सील पैक देगा, यानी कि या तो अगर छोटा पैक उसका कोई आता हो तो देगा, अदरवाइज बोरे में आपको माल देगा, जो भी उसका मतलब स्टैंडर्ड पैकिंग है उसमें आपको माल देगा। लेकिन आप क्योंकि एक रिटेलर हैं तो आपको सामने से अपने कंज्यूमर को वो माल खुला भी बेचना पड़ सकता है, यानी बोरा को खोलकर उसमें से केजी में भी बेचना पड़ सकता है, ठीक है। तो उस केस में आपको compound unit use आती है। जैसे मानकर चलिए मैंने अभी किसी सप्लायर से माल परचेज किया, जैसे व्हाइट सीमेंट ही परचेज किया, तो अब क्या है कि सामने वाले ने मुझे बैग में दिया, यानी एक मुझे उसने कहा कि कम से कम आपको एक बैग लेना पड़ेगा, मैंने बैग ले लिया, परचेज कर लिया। अब मैं अपने दुकान पर गया और वो जो बैग था वो एक बैग पचास केजी का था, ठीक है। अब मेरे सामने जो मेरा कंज्यूमर आया उसने बोला कि मुझे एक केजी व्हाइट सीमेंट चाहिए, तो मैं उसे ऐसा नहीं कह सकता एज ए रिटेलर कि एक काम करो पचास केजी का पूरा बैग लेके जाओ। मुझे वो बैग खोलना होगा, फिर उस चीज को काउंट करके देना होगा केजी में, यानी जिस भी आइटम के अंदर काउंटिंग आ जाती है मतलब खास करके आप ये चीज देखिएगा केजी लीटर्स के अंदर, जिस भी आइटम के अंदर केजी, लीटर्स, टन वगैरह का यूज होता है, क्विंटल का यूज होता है, तो वहां पर मेजर यूज पड़ता है compound unit का। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक यूनिट क्रिएट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, केजी तो ऑलरेडी बनी हुई है, अब हमें एक simple unit बनानी है बैग की, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर अल्ट के साथ सी प्रेस करेंगे। आपको ये जो शॉर्टकट्स मैं बता रहा हूँ, फ्रेशर्स जो भी हैं जो मेरी वीडियो देख रहे हैं उनको ये शॉर्टकट्स भी याद रखने हैं, उससे उनका काम फास्ट हो जाएगा। कि जब भी आप कहीं पर भी हो और वहां पर अगर आपको वो चीज, चाहे वो लेजर हो, स्टॉक आइटम हो या कुछ भी हो, अगर आपने नहीं बना रखा है तो उस केस में आप वहां पर अल्ट के साथ सी प्रेस करेंगे तो आप वो चीज वहीं पर रहते रहते बना सकते हैं। तो जैसे अभी मुझे यूनिट बनाना है तो मैंने अभी यहाँ पर यूनिट पे आके रोका है और अल्ट के साथ सी प्रेस करूंगा। अब यहाँ पर क्या मुझे simple unit बनाना है, लेकिन ऊपर में compound unit आ रही है, तो मुझे क्या करना है, या तो मैं यहाँ पर बैक स्पेस प्रेस करूंगा या इसके अलावा शिफ्ट के साथ टैब प्रेस करूंगा, दोनों में से मैं कुछ भी कर सकता हूं। तो देखिए मैं ऊपर आ गया, टाइप ऑफ यूनिट में मैं यहाँ पर simple unit लेता हूँ, बैग का मैं यूनिट बना लेता हूँ, बीजी लिखता हूँ, आप पूरा भी लिख सकते हैं बीएजी बैग। और यहाँ पर बैग का जो ये है uqc code, ये मैं ले लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मुझे नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस कुछ नहीं डालना है। अब मैंने यहाँ पर बैग का तो बना लिया, लेकिन मुझे यहाँ पर compound unit use करना है इस आइटम के लिए, तो फिर से मैं अल्ट के साथ सी प्रेस करूंगा। अब मैं क्या करूंगा, फिर से बैक स्पेस प्रेस करूंगा, कंपाउंड लूंगा। यहाँ पर अब क्या करना है, बैग ऑफ 50 केजी, फर्स्ट यूनिट मेरी क्या है, बैग है, और सेकंड यूनिट मेरी केजी हो जाएगी। एक बैग 50 केजी का है, ठीक है। अब मैंने परचेस कर लिया ये आइटम। अभी मैंने इसमें जीएसटी वगैरह एनेबल नहीं किया क्योंकि अभी मैं आपको जीएसटी वगैरह ज्यादा समझा नहीं रहा हूं, तो जीएसटी को अभी ध्यान में मत रखिए। अभी यहां पर हम फिर से एक बार इसे भी समझ लेते हैं, व्हाइट सीमेंट। अब देखिए अगर मैंने सिर्फ टेन लिखा तो यहाँ पर आपको, सॉरी वो मेरे ऑप्शंस एक्टिवेट हैं इसीलिए इस तरीके से आ रहा है। मानकर चलिए मैं वो सारे ऑप्शंस डीएक्टिवेट करता हूँ, ये वाला डीएक्टिवेट कर दिया, हो गया, दोनों हो गए मेरे डीएक्टिवेट। क्योंकि एक बात आप याद रखिएगा, फर्स्ट ऑप्शन को एक्टिवेट कीजिएगा तो उसके बाद ही आप सेकंड ऑप्शन को एक्टिवेट कर सकते हैं, ये याद रखिएगा। फर्स्ट ऑप्शन को एक्टिवेट करने के बाद ही आप सेकंड ऑप्शन एक्टिवेट कर सकते हैं, और आप फर्स्ट ऑप्शन को जैसे डीएक्टिवेट कीजिएगा सेकंड ऑप्शन ऑटोमेटिक डीएक्टिवेट हो जाएगा। अब देखिए यहां पर टेन डैश जीरो बैग लिख के आ रहा है। अब मानकर चलिए फॉर एग्जांपल कि ये जो मैंने परचेस किया है, परचेस तो मैंने दस बैग किया है। अब यहाँ पर एक एग्जांपल समझिए कि मैंने दस बैग परचेस किया और इसके अलावा मैंने क्या किया, इसके अलावा मैंने पच्चीस केजी और परचेस किया है, ठीक है। तो यहाँ पर साढ़े दस बैग हो गया। साढ़े दस बैग कैसे हुआ? पच्चीस केजी का मतलब आधा बोरा होता है, आधा बैग होता है। तो यहाँ पर साढ़े दस बैग हो गया। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, टेन पॉइंट फाइव लिख दूँगा, टेन पॉइंट फाइव लिख दूँगा। तो आप देखिए टेन डैश ट्वेंटी फाइव लिख के आया है, दस बैग पच्चीस केजी, आप समझ रहे हैं, पॉइंट मैंने यहाँ पर दिया है। अब यहाँ पर मान लेते हैं जैसे मैंने ये दस बैग और पंद्रह केजी परचेज किया है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या लिखना चाहिए, टेन पॉइंट के बाद क्या लिखना चाहिए, फिफ्टीन लिखना चाहिए। देखिए मैं फिफ्टीन लिखूँगा तो क्या होगा, टेन पॉइंट एट आ गया, टेन डैश एट आ गया। इसका क्या मतलब है, यहाँ पर मुझे लिखना होगा टेन पॉइंट थ्री, क्या लिखना होगा, टेन पॉइंट थ्री। तो यहाँ पर दस बैग पंद्रह केजी आ गया, यानी एक पॉइंट का मतलब, यानी पॉइंट के बाद अगर हम वन लिखेंगे तो उसका मतलब है पांच केजी, टू लिखेंगे तो दस केजी, थ्री लिखेंगे तो पंद्रह केजी, ठीक है, और अगर फाइव लिखेंगे तो ट्वेंटी फाइव केजी। और अगर मानकर चलिए आप डैश में लिखना चाहते हैं टेन डैश, और इसके बाद आप लिखना चाहते हैं पंद्रह, तो देखिए आप यहाँ पर ध्यान से मेरी बात समझिएगा कि क्या डिफरेंस आ रहा है। अगर मैंने टेन डैश पंद्रह लिखा तो मैंने लिखा दस बैग पंद्रह केजी, simple है, यहाँ पर मुझे कुछ सोचना नहीं पड़ा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर पॉइंट में लिखना चाहूँगा कि टेन पॉइंट, तो यहाँ पर मैं पंद्रह नहीं लिखूँगा, यहाँ पर मैं थ्री लिखूँगा। यानी एक पॉइंट का मतलब होता है, पॉइंट के बाद अगर आप वन लिखते हैं तो उसका मतलब पांच केजी होता है, तो यहाँ पर थ्री लिखूँगा तो पंद्रह आएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है किसी को समझाना या आपके लिए खुद के लिए करना, तो उस केस में हम लोग ये ऑप्शन का यूज करते हैं। अब देखिए जब मैं ये ऑप्शन यूज करूँगा तो कितना simple हो जाएगा। अगर मैं ये दोनों ऑप्शन यूज करूँ तो कितना simple होगा। तो यहाँ पर देखिए हमारी फर्स्ट यूनिट क्या है इस केस में, हमारी फर्स्ट यूनिट है बैग, सेकेंड यूनिट केजी है। तो मानकर चलिए यहाँ पर मैं टेन लिखता हूं, तो अभी यहाँ पर फिलहाल केजी में आ रहा है, अभी हम यहाँ पर रेट में जाकर चेंज कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मुझे इसे कन्वर्ट करना है बैग में, तो यहाँ पर मैं रेट डालूँगा बैग का, एक बैग की कीमत सौ रुपए है, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही ये जो रेट में यूनिट चेंज हो गई बैग में, तो आप देख सकते हैं क्वांटिटी में जो हमारी यूनिट है वो भी चेंज हो गई है बैग में, ठीक है। तो ये क्यों हुआ, क्योंकि जो हमारा ऑप्शन है फोर्थ वाला वो एक्टिवेट है, जिसके कारण ऐसा हुआ। अब मानकर चलिए ये तो हो गया कि हमने राउंडिंग में बात की। अब मुझे मानकर चलिए यहाँ पर दस केजी मैं, सॉरी दस केजी बोल रहा हूँ, दस बैग मैंने परचेस किया और एक आधा बैग परचेस किया, उसमें मतलब आधा माल निकला हुआ है, आधा है, और मैंने आपको बता दिया कि पचास केजी का एक बैग है तो यानी पच्चीस केजी है। तो टेन पॉइंट मैं जैसे फाइव लिखूँगा तो यहाँ पर टेन बैग ट्वेंटी फाइव KG आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर आप पॉइंट फाइव वगैरह लिखते हैं तो उस केस में क्या होगा कि ये वन बराबर पांच केजी काउंट करता है, ठीक है।
अब मानकर चलिए मैंने कोई आइटम परचेस किया है 10 बैग और 25 केजी 500 ग्राम, तो क्या मैं यहाँ पर डाल पाऊंगा? चलिए एक बार कोशिश करके देखते हैं। 10.5 और उसके बाद 500 ग्राम भी परचेस किया है, चलिए डाल के देखते हैं कहाँ आया फ्रेंड्स। नहीं आया। क्यों नहीं आया? अब इसके पीछे की लॉजिक समझिएगा, क्योंकि अब यहाँ पर 3 यूनिट यूज हो रही है, ग्राम भी यूज हो रही है, केजी भी यूज हो रही है, बैग भी यूज हो रही है। तो अब हमारे पास क्या ऑप्शन है? क्या हम उसके लिए फिर वो जो compound unit हमने क्रिएट की है ग्राम वाली वो लें? नहीं जरूरत है फ्रेंड्स उसकी। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर हम इसे मॉडिफाई करेंगे। मॉडिफाई कैसे करेंगे वो आपको मैं एक बार दिखाऊंगा। यहाँ पर केजी को हम यहाँ पर मॉडिफाई करेंगे। यहाँ पर हम इसे नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस में 3 डालेंगे, जो कि मैंने आपको बताया था कि अगर कभी केजी को ग्राम में भी काउंट करना है तो यहाँ पर आपको 3 डालना होगा। वो अब हम डालेंगे, इसे एक्सेप्ट करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स मैंने कैसे ये सारी चीजें, चीजें मतलब वाउचर में रहते हुए कर ली। मैंने कंट्रोल और एंटर का यूज किया है, ठीक है। अब देखिए अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, 10 बैग डैश डैश नहीं पॉइंट ही दे देते हैं। उसके बाद मानकर चलिए 25 केजी के लिए मैंने 5 दे दिया और उसके बाद मैंने यहाँ पर 500 लिख दिया, तो नहीं आया इसमें। चलिए हम एक काम करते हैं, डैश का यूज कर लेते हैं, ten dash five point five hundred. तो देख सकते हैं फ्रेंड्स 10 बैग 5 केजी 500 ग्राम आपको रिफ्लेक्ट हो रहा होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर ग्राम क्यों नहीं लिख के आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर हमने ग्राम यूनिट का यूज नहीं किया है, हमने नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस में वहां पर 3 डाला है, इसीलिए ग्राम लिख के नहीं आएगा। लेकिन आपको कोई भी बता सकता है कि 10 बैग 5 केजी 500 ग्राम है, क्योंकि बीच में पॉइंट लगा हुआ है। अब यहाँ पर मानकर चलिए 10 बैग है और उसके बाद यहाँ पर 20 केजी है और पॉइंट सात सौ ग्राम है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 10 बैग 20 केजी 700 ग्राम, उसके हिसाब से ही रेट लग रहा है। 100 रुपए का एक बैग है, तो बाकी आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि किस हिसाब से यहाँ पर रेट लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्योंकि ये सारी चीजें डैश में यूज की, अब हम पॉइंट में भी यूज करके देख लेते हैं एक बार कि क्या ये पॉइंट में परफेक्टली कर रहा है। 10 पॉइंट, अब हमें यहाँ पर क्या लिखना होगा, 5 लिखते हैं, मानकर चलिए 25 केजी, और यहाँ पर हम लिखते हैं 500 फॉर एग्जाम्पल, देखते हैं करके कि क्या होता है। नहीं, यहाँ पर पॉइंट में ये चीज नहीं आ रही है। पॉइंट, पॉइंट में अगर हम इस चीज को डालने की कोशिश कर रहे हैं तो ये चीज नहीं आ रही है।
तो फ्रेंड्स आपने ये बात देखी कि अगर आप यहाँ पर compound unit use करते हैं और अगर आप पॉइंट में यहाँ पर क्वांटिटी डालना चाहते हैं तो आप केजी या बैग तक तो डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप ग्राम वगैरह में डालना चाहते हैं तो आप ग्राम में नहीं डाल सकते हैं TALLY में। अगर आपको ग्राम में डालना है तो डैश का यूज करना होगा, आपको 20 डैश मानकर चलिए 10 केजी और उसके बाद यहाँ पर 500 ग्राम लेना है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से डालना होगा। ट्वेंटी डैश टेन पॉइंट फाइव, आप समझ रहे हैं। 20 के बाद डैश देना है, यानी बैग जो है उसके बाद डैश देना है, बैग की जो क्वांटिटी उसके बाद डैश देंगे, केजी देंगे, केजी के बाद पॉइंट डालना है, ठीक है आपको। लेकिन अगर आप यही चीज पॉइंट में डालना चाह रहे हैं तो पॉइंट में नहीं डाल सकते हैं। यहाँ पर आप कैसे लिखेंगे, यहाँ पर 2 लिखना होगा, 2 इसलिए लिखना होगा, मैंने बताया कि अगर आप 1 लिखते हैं तो 5 केजी काउंट होता है, 2 लिखेंगे तो 10 केजी काउंट होगा। उसके बाद अगर आप 500 ग्राम लिखना चाहते हैं तो आप क्या लिखेंगे, यहाँ पर क्या लिख सकते हैं हम, जीरो पॉइंट यहाँ पर 10 भी लिख के देखिए, कुछ भी लिखिए, आपको कुछ होना नहीं है, आपको एज इट आंसर वही आएगा। तो TALLY में आप शायद ये चीज पॉइंट में नहीं कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई थिंक मैंने आपको समझा दिया कि TALLY में simple unit कैसे बनेगी, नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस का कैसे यूज होता है, compound unit कैसे बना सकते हैं, उसके मैंने दो एग्जांपल्स आपको बताए। तो मुझे लगता है कि आपको जो compound unit से रिलेटेड जिनको भी जो कंफ्यूजन होगी वो आज क्लियर हो गई होगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब भी करना मत भूलिएगा। फ्रेंड्स हो सके तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thank you friends for watching my video.